Hey guys, this is Pretty. Welcome back to my channel. Guys, आज़ हम बात करने वाले हैं एक Thai Horror Thriller के बारे में जिसका नाम है Ghost of Maynark. This film is written and directed by British director Mark Duffield. और ये film 2005 में रिलीज वी थी. IMDb पर इसका rating है 5.1 out of 10 और 84% Google News ने से like किया है. ये कानी है Mac नाम के एक यांग लड़के के बारे में. उसके लाइफ में सब कुछ बिल्कल सेट है. एक अच्छा परिवार, supportive parents, एक अच्छा खासा जॉप और एक प्यारी सी girlfriend नेक. जो उसकी फ्यान से भी है. बहुत चल्द उनकी शादी होने वाली है. बॉइफरेंड का नाम है Mac और girlfriend की नेक. क्या जोरी है. इन्वेज, वो लोग एक काफी लवी डवी कपल है. और उनके लाइफ में सब कुछ बिल्कुल ही perfect है. सब कुछ जैसे एक सपने की तरह बीथ रही थी. मगर इस सपके बीच उसका सपना ही उसे परेशान कर रहा था. पता नहीं कि उसे बार-बार बहुत अजीब से डराफने सपने आ रहे थे. वो बार-बार अपने सपने में एक लड़की को ही देख पा रहा था. जो बहुत ही भ्यानक दिखती है. ना उसके आँखे थी ना दाथ. उनकी जगा काले रंगा गड़्था था. बिल्कुल शाइनी ब्लैक और उसके माथे का एक हिस्सा गाएपी है. ये सबने बहुत ही जादर रियलिस्टिक होते हैं. जैसे कल रात की ही बाद है, मैक सो रहा था. चानक से उसे लगता है कोई से बुला रही है. और हमें सच में उसके कमरे में कोई साया नजर आता है. उदर दर्वाजे पर कोई दस्तक दे रहा था. मैक चेक करता है, बाहर तो कोई नहीं था. लेकिन ये आवाज धीरे धीरे बटी जा रही थी. फाइनल एक हाथ दर्वाजा तोर कर अंदर आता है और तबी. आज वो लोग जा रहा है अपने लिए घर देखने. रिसेटली नियूस पेपर में उन्हें एक ब्रोकर मिस्टर इंजल के बारे में पता चला है, जो एक बहुती बरिया घर बहुती सस्ते में ओफर कर रहा था. वो लोग उसी दिन उस रियल एस्टेट एजेंट के आफिस में जा पहुचते हैं. वो आफिस कम किसी तांत्रिक का घर जादा लग रहा था. चारो तरफ इतने सारे अजीब अजीब से चीजे बिक्रे बरे थे, सिंबॉल्स बने हुए थे. जब मैक उनसे पूचता है ये सब क्या है, तो मिस्टर एंजल कहता है, ये सब उसके प्रोटेक्शन के लिए है, मगर किस से ये तो वो नहीं कहता. कुछ लोग पाई नीचर कुछ ज़ादा ही सुपस्टीशिस होते हैं, ये समझकर मैक उससे ज़ादा सवाल भी नहीं पूचता. इंजलों ने घर दिखाने ले जाता है फ्राख हनाउंग नाम के एक जगा में. जैसा कहा कहा था, ये एक बहुती छोटा सा सिंपल सा घर है, यहाँ पर आसपास जादा लोग भी नहीं रहे थे, तो डिस्टर्बिंस नहीं होगी. दियूले मैरिट कपल के लिए बिल्कुल परफेक्ट है. कैट सिर्फ इतना ही था, ये घर बहुती पुराना है, सौ साल से भी जादा तो उन्हें थोड़ा बहुत रिपेरिंग करना परेगा. मैक और नैक दोनों को ही घर बहुत पसंद आता है, तो वो लोग उसी वक्त घर को खरीदने का डिसाइट करते हैं. और अपने लॉयर मिस्टर प्रीचा से कहे कर पेपर्स रेडिये रखने के लिए कहते हैं. मगर हैरानी की बात ये है, हमें इस घर में भी वो लड़की दिखती है. मतलब वो सिर्फ मैक के सपने में ही नहीं थी, बलके हकीकत में भी वो एक्जिस्ट करती थी. असर में वो एक आत्मा है जो किसी कारिन के वज़े से मैक को हांट कर रही थी. मैक इस घर को लेकर बहुत ज़्यादा एक्साइडिट था. मगर फिर बेग घर को खरीदने से पहले उसे थोरा सा सोचने का वक्त चाहिए था. लेकिन ये ब्रोकर बार बार उसे ये कह रहा था कि इस घर की बहुत ज़्यादा डिमांड है. बहुत सारे लोग लाइन में लगे हुए है. तो मैक साइन कर ही देता है वो भी कॉंट्रेक्ट पेपर को ना परे. मैक और नैक दोनों ही बहुत खुश थे अपने पहले घर को लेकर. अपने दोनों दोस्त नोई चोई के मदद से बस कुछी दिनों के अंदर उस घर को वो लोग बिल्कुल रेडी कर लेते हैं. मैचिंग फर्निशर्स भी खरीद लेते हैं, मगर उने तो पता ही नहीं था, उन पर कोई नज़र रख रहा है. हम दो आत्मी को देखते हैं, जो बिल्कुल पहले दिन से ही उस घर के आसपास भड़क रहे थे. ये कपल कब घर में रहते हैं, उनके पास क्या क्या सामान है, कितनी कीमती हैं, वो सब कुछ देख रहे थे. असल में ये लोग चोर थे, और उनके घर में चोरी करने का प्लैन कर रहे थे. इस सबसे अंजान मैक और नैक अपने लाइफ को सजाने में बिजी थे, बस कुछ ही दिन के अंदर उनकी शादी थी. मैक अपनी उन्ट मी वाइफ के लिए एक प्यारा सा पेंडेन खरीता है, एक ब्रोच. उसे पदा था, नैक को ऐसी चीज़े बसंद आ दी है. ये एक तरहा का लखी चर्म भी है, जो उन्हें मिस्टर एंजल के ओफिस में दिखा था. ये नैक का वेडिंग गिफ्ट होने वाला है. शादी से पहले अभी सिर्फ दो दिन ही बचे थे. नैक अपने फैमिली के ट्रादीशन के अनुसार एक फोर्चुन टेलर से मिलने जाती है, जिसने उनके शादी का डेट फिक्स किया था. और उधर हम देखते हैं, वो ब्रोकर कुछ खिचरी पका रहा है. वो मैक के लॉयर मिस्टर प्रीचर को कॉल करके एक अपॉइंटमेट फिक्स करता है, क्योंकि उसे उस घर के बारे में कुछ बात करनी थी. हम उसे स्टेशन में देखते हैं, उसने आलरेडी बहुत दारूपी रखा था, मगर फिर भी उसे तब ही जाना था. हम उसके हाथ में ठीक वैसा है एक लकी चर्म वाला ब्रोच देखते हैं और उसके पीछे थी वही आत्मा, जिसे वो देख नहीं पा रहा था. मतलब अभी मैक को छोड़ कर ये आत्मा उसे फॉलो करने लगी थी. एंजल ट्रेन पे चरता है, खाली कमरे में अचानक से उसे सामने वाले सीट पर वो आत्मा दिखती है, जूसे ही घूर रही थी. इसी बीच पता नहीं कैसे उसके ब्रिफ केस में आग लग जाती है. धुये के कारण उसे सफ़ोकेशन होने लगता है. जैसे वो बहाचानी की कोशिश कता है, उसका सर तरवाजे के बीच फस जाता है और ठीक उसी वक्त दूसरे तरफ से एक ट्रेन आ रही थी, जिसके वज़े से उसका सर धर से अलग हो जाता है और उसे एक बयानक मौत मिलती है. देखने से तो ये एक एकसिडेंट ही लग रहा था, मगर असल में ये उसी आत्मा का खेल है. मगर इसके पीछे का मोटीफ हमें कहानी के आगे बता चलेगा. ने पास्रू में जाता है तो वहाँ पता नहीं कब नेक भी पहुच गए थी. वो कुछ खा रही थी, अचीब सी, पूछने पर वो कहती है कि उसके ग्रैनी ने उसे दिया है. ये एक ट्राडीशन है, इसे खाने से दात काले रंके हो जाते हैं, मगर पिछले जमाने में इसे ही खुबसूरत माना जाता था. नेक खुद तो खा ही रही थी और उसी हालत में वो मैक को भी किस करने की कोशिश करती है, मगर मैक उसे रोक लेता है और उसे अपना मूध होने के लिए कहकर खुद सोने चला जाता है, उसे नीद आ रही थी, लेकिन कमरे में घुसते ही उसकी नीद गाइब हो जाती है क्योंकि बिस्दर पर नेक सो रही थी, असली नेक, तो फिर बातरूम में वो कौन थी, पूरी रात उसे ठीक तरह से नीद नहीं आती, वो सबने में था या वो सब कुछ सच था, उसे समझे नहीं आ रहा था, मगर नेक्स्ट मॉर्निंग नेक उसे घर में लोटते हैं, तो पता चलता है कि घर का दर्वाजा खुला हुआ है, और अंदर से सब कुछ गाइब है, परनिचर्स, शादी में मिले गिव्ट्स, इवर मैक का वर्लिंग सूट भी, उसके अंदर ही उसने वो ब्रोच रखा था, नेक को देना तो भूल ही गया, पु उन्हों चोड़ थे, मैक उनका पीछा करता है, मगर वो लोग उसे देखकर ये गारी लेकर भाग जाते हैं, और भागते वक्त मैक का उनके गारी के साथ एकसिटेंट हो जाता है, जिससे वो बेहोश हो जाता है, जल्दी से उसे हॉस्पिटलाइस किया जाता है, मगर वो नैक से कहता है मे नाक को ढूंट निकालो नैक ये बात सब को बताती है मगर कोई भी उसके बातों पर बिलीफ नहीं करता तो रात में वो अपने ग्रैनी से पूछती है मे नैक कौन है तब उसे पता चलता है मे नैक एक फिमल घोस्ट है सौ साल पहले थाइलेंट में जंग के समय एक लड़की रहा करती थी नैक नाम से वो प्यार करती थी मैक नाम के एक लड़के से वो लग शादी करती है और बिल्कुल सपने की तरह एक दूसरे के साथ दिन गुजाने लगते है मगर एक दिन मैक को ओडर मिलता है उसे जंग में जाना परेगा उस समय नैक प्रेगनन थी उससे देखने वाला कोई नहीं था मगर फिर भी मैक को जाना ही पड़ता है बहुत दिन गुजर गए जंग पे रुक चुकी थी मगर मैक जंग में बहुत घाल हुआ था तो उसे ठीक होने में समय लग जाता है जब वो फाइनली अप बहुत ही अजीब भीफ करने लगे थी मैक नोटिस करता है आसपास के घर से लोग गायब थे जो बचे कुछे लोग थे वो लोग भी जैसे उसे देखकर ही भाग रहे थे मैक को बहुत रजीब लगता है तो वो खोद ही एक दिन उनसे मिलने जाता है और उसे एक बहुत ही बाती नैक से कहता है नैक डर और गस्से में पागल हो जाती है हाँ ये बात सच है वो मर चुकी है मगर सिर्फ अपने प्यार के लिए वो इस दुनिया में रह गयी है और ये लोग उसी प्यार को उसे चिनने की कोशिश कर रहे है उसी रात नैक उन लोगों को शाब देती है जिस जिस ने मैक को सच कहने की कोशिश किया था वो सब मर जाते हैं गाओ के सारे लोग डर जाते हैं और मैक को लेकर नैक की कब्र दिखाने ले जाता है क्योंकि उसके स्पिरिट को रोकना ज़रूरी था नहीं तो ऐसी तो वो पूरे गाओ को ही खा जाएगी तो फाइनली मैक सच्चाई को मान लेता है और एक बहुत ही पाउरफुल मौंक आकर नैक की आत्मा को बश्मे कर लेते हैं बस इसके बाद उसके साथ क्या हुआ ये सिर्फ कुछ गिने चोने लोगों को ही पता है मकर ये कहानी जो फोकलोड में कनवर्ट हुई है वो असल में एक सच्चे प्यार की कहानी है जो भी उसके और उसके प्यार के बीच आएगा नैक उसे मार डालेगी बतला लेगी उससे जो शायद वो अभी कर रही है क्योंकि उसके आत्मा फिर से जाग चुकी है मैक को बार-बार अपने सपने में जो आत्मा दिख रही है वो वो ही तो है नैक पूरे कहानी को सुनती है मगर समझ नहीं पाती में नैक मैक को क्यो हौंट कर रही है इन लोगों ने उसका क्या बिगा रहा है पिछले के रातों से वो उसके सपने में आ रही है क्या दुश्मने निभाने या फिर सिर्फ कुछ कम्यूनिकेट करने उदर हमें वहीं दो चोड नजर आते हैं जो और एक चोड को अपना समान बेच रहे थे मगर में आक उन्हें रोकती है उस डिलर को वो इतना डरा दी है कि वो तो उसे देकर खिरकी से एक उदकर सुसाइट कर लेता है दूसरे चोड को में आक उसके गारी के साथ ये क्रशर में डाल के अच्छे ऐसे क्रश करती है और उस आदमी की तो हड़ी पसली एक हो जुगी थी दूसरे तरफ हॉस्पिटल में मैक की हालत भी बिलकुल सेम ही थी कोई भी इंप्रॉफ्मेंट नहीं था डॉक्टर्स को उसकी कोई प्रॉब्ली में समझने आ रही थी तो वो लोग ट्रिटमेंट कैसी करेंगे फिजिकली मैक बिलकुल फीट था मगर जैसे उसका शरीर में जानी नहीं थी जैसे उसके आत्मा किसी और के पास है इसी बीच नैक से मिलने आता है वो लॉयर मिस्टर प्रीचा वो से उस ब्रोकर इंजल की मौत की खबर देता है और ये भी कहता है उसकी मौत मैक और नैक के लिए बहुत ही बेनेफेशिल है क्योंकि वो उन्हें ब्लैकमेल करने वाला था उस रात जब इंजल ने प्रीचा को कॉल किया था वो ये कहने के लिए कि वो उस घर का दाम दुखना करने वाला है नहीं तो उन्हें घर नहीं मिलेगा ये कंडिशन कॉंट्रेक्ट पेपर में ही लिखा था जो मैक ने बिना परे ही साइन किया था मिस्टर प्रीचर जब घर के कागस को अच्छे से देखते हैं फ्राग खानाओं के पर्टिकूलिली ये घर बहुत ज़्यादा पुराना है इतना पुराना कि शायद मेना के समय का और ये भी हो सकता है कि ये घर असर में मेना का ही है जहां वो अपने पती के साथ रहती थी ये बात एंजल को भी पता था और इसी लिए वो इतना सारा प्रोटेक्शन यूज किया करता था नैक बिलकुल हैरान हो जाती है अंजाने में ही में नैक के साथ उनका बहुत सारा कनेक्शन जुट चुका था लेकिन वो उन्हें होन तो उस घर में जाने से पहले से ही कर रही है क्यों उस दिन जब नैक घर लोट रही थी उसकी नजर पती है एक दुकान पर ये एक क्लोधिंग स्टोर था बहुत सारे कपरों के बीच नैक को मैक का वेडिंग सूट दिखता है ये उसी सेकंड चोड का दुकान था तो वो तो नैक को दुकान से भगाने की कोशिश करता है मगर नैक को याद आता है इस सूट के पॉकेट में ही मैक ने उसके लिए वेडिंग गिफ्ट छोड़ा था वो ब्रोच तो नैक उसे उठाती है और बाहर भागती है वो सेकंड चोड भी उसका पीछा करता है मगर मीन आक की आत्मा उसे जलती हुई कोले के उपर फिक कर मार डालती है मतलब शायद वो भी चाती थी नैक को ये गिफ्ट मिले मगर वो नैक की मदद क्यों कर रही थी इसका जबाब हमें बस कुछी देर में मिल जाता है उस ब्रोच को छूते ही नैक को बहुत अजीब फिल होने लगता है उसे पास्ट की जलक नजर आने लगी थी वो अपने और मैक की फर्स्ट केस को भी देख पा रही थी तो इस सब का मतलब समझने वो इस ब्रोच को लेकर उस पंडित के पास मतलब फॉर्चुन टेलर के पास जाती है मगर इसे देखकर ही वो पंडित डड़ के मारे बेहोश हो जाता है सिर्फ इतना ही वो कह पाता है कि मेनाक की आत्मा को शान्थ करने के लिए उस मौंक ने उसके माथे का एक हिस्सा काट कर उसी हड़ी से एक ब्रोच बनाया था और जिस पे मंतलब लिखकर अपने पासे रख लिया बाकी के शरीर को जंगल में कहीं दफना दिया गया मगर समय के साथ-साथ उसकी कब्रे और वो ब्रोच कहीं खो गया लेकिन अभी नेक के पास लोट भी आ है यह वहीं कर्स्ट ब्रोच है डर्त और नक को भी बहुत ज़ादा लग रहा था वो इसके साथ क्या करे मगर उस पंडित के घर में जो नौकर था वो बहुत ही ज़ादा बदमाश था जब उसे बता चलता है यह ब्रोच कितना वैलियोबल है तो वो उसे नेक से छीन कर भाग निकलता है इसे बेचने पर उसे बहुत सारा पैसा मिलने वाला है डील भी फिक्स्ट हो चुकी थी मगर डीलर तक पहुचने से पहले ही में नेक के आत्मा उसे मार डालती है वो भी बहुत भेयानक तरीके से उसका शरीर आधे हिस्सों में बढ़ चुका था नेक भी उसके पीछे पीछे ही आ रही थी तो मौका पाकर वो उस ब्रोच को लेकर भागती है उसे आगे क्या करना है ये ब्रोच ही उसे बताएगा उसे फिर से पास्ट के जलक नजर आती है ध्यान देने पर वो समझ पाती है ये उनका ओल्ड स्कूल है नेक वहाँ पर जाती है उसे एक स्वीपर से पता चलता है कि ये स्कूल बंद हो चुका है क्योंकि लोगों को यहाँ भूत दिखने लगा था असल में ये जगा एक कबरस्थान है नेक को समझने में देर नहीं लगती कि ये कबर असल में मेनक की ही है उसने जब यहाँ पर मैक और नेक को देखा एक दूसरे को प्यार करती हुए देखा तो उसे अपनी प्यार की आदाई उसे फिर से जिन्दा होना था लेकिन वो उस ब्रोच के बेना पॉसिबल नहीं था इसलिए उसने मैक को हॉंट करना शुरू कर दिया मैक के दिल में जो प्यार था वो बिल्कुल सचा था बिल्कुल उसकी तरह इसलिए उनका बांडिंग भी काफी स्ट्रॉंग रहा नैक अभी इस बात को समझ चुकी थी तो वो अपने दोस नोई चोई को लेकर उस बांडन स्कूल में जाती हैं उस कबर को ढूंडने बहुत ढूंडने के बाद उन्हें कबर तो मिल जाती है मगर तब ही उन्हें खबर मिलती है मैक की कंडिशन खराब होने लगी है असल में उनके परिवार ने कुछ मौंक्स को बुलाए थे प्रेयर्स के लिए उन्हें मैक के शरीर में किसी और की प्रिजिंस महसूस हुई थी और तब ही मैक का शरीर भी लेविटेट करने लगा था लेकिन बस कुछी सिगन के लिए उसके बाद फिर से सब कुछ नॉर्मल हो गया तो डॉक्टर्स उसे इंटेंसिफ टेस्ट के लिए ले जाते हैं अगर इसमें भी कुछ पता ना चले तो शायद मैक और कभी ठीक नहीं हो पाएगा नैक को भी ये बात भली भाती बता था तो वो अकेली ही फिर से उस कबर के पास जाती है मगर नोई चोई ने आलरीडी पुलिस को अनफॉर्म कर दिया था क्योंकि वो लोग किसी लाश के साथ छेरखाने नहीं करना चाते थे वैसे भी नैक जो सब कह रही थी उन सब सुपस्टीशिस बातों पर इन लोगों का कोई भी भरोसा नहीं था तो उस ब्रोच को प्लेस करने से ठीक पहली पुलिस मेनेक की लाश को सील कर देती है नैक फिर से एक मौका गवा चुकी थी डॉक्टर्स ने भी जब आप दे दिया था अभी मैक को एक मौनिस्टरी में शिफ्ट किया गया था एक्जॉसिजम के लिए लेकिन नैक को भी पता था उसे क्या करना है उसके ग्राइनी उसे एक मिर्यम के पास ले जाती है जो मेनेक के आत्मा के साथ कम्यूनिकेट कर सकती थी और उस प्लैंचेट में भी नैक को वही सेम बात ही बता चलती है कि मेनेक आजाद होना चाहती है नैक उसी राच चोई के मदद से चोड़ी छुपे पुलिस मौर्ग में घुश जाती है और बहुत ही मुश्किल से उस लाश को ढूठ निकालती है उस प्रोच को प्लेस करती है उसके माधे पर मेनेक का शरीर कम्पलीट हो जुगा था उसे आजाद ही मिल गई थी तो उधर एक्जॉसिसम चलते वक्त मैक भी आजाद हो जाता है सब कुछ फिर से एक बार ठीक हो चुगा था बिलकुल पहली की तरह तो कुछ दिन बाद वो लोग डिसाइड करते हैं मेनेक की लाश को प्रॉपर फुनरल दिया जागा तो कॉफन रेड़ी किया जाता है नेक्स डे भी उसके लाश आग में जलने के लिए बिलकुल रेड़ी थी बस एक ही रात बाकी है मगर रात में मैक को अपने कमरे में अपने साथ मेनेक की आदमा दिख दिखती है जो उसे ही अपना प्रे में समच रही थी तो फिर असली नैक कहा है मैक उसी वक्त मॉनस्टरी में भागता है जहां में नैक का कॉफिन रखा हुआ था और उसके अंदर हमें असली नैक दिखती है fortunately आग में जलने से कुछ सेकंड पहली मैक नैक को रिस्क्यू कर लेता है नहीं तो पता नहीं क्या हो जाता इस बार मैक और नैक दोनों ही बहुत सादर डर गे थे पता नहीं क्यों अभी भी में एक के आत्मा उन्हें हौन कर रही है मगर असल में डरनी के कोई बात ही नहीं थी क्योंकि ये तो सिर्फ एक सपना ही था मगर एक ही सबना वो दोनों एक साथ देख रहे थे वो भी एक ही समय पर बात कुछ हजम नहीं हो रही शायद मेन एक के आत्मा जाते जाते भी उनके साथ एक छोटी सी मजाग कर गई दोस्तों ये फिल्म यही पर इंड हो जाती है ये एक romantic थोड़ा सा comical thriller है horror thriller है और मुझे personally ये फिल्म काफी जादा पसंद आई है I hope ये वीडियो भी आपको पसंद आई होगी आज के लिए बस इतना ही दोस्तों मिलते हैं आपसे बहुत जल देखने हैं वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक केर टादा